तो दोस्तों, हाल ही में यूरेशियन टाइम्स के एक रिपोर्ट में रशिया के Sukhoi S U fifty seven fighter aircraft को लेकर एक बहुत बड़ा दावा किया गया। दावे के मुताबिक Russia Sukhoi S U fifty seven fighter aircraft को एफ़ ट्वेंटी टू के खिलाफ खड़ा करना चाहता था और इन एयरक्राफ्टों को एक्सपोर्ट भी करना चाहता था। पर US Media के मुताबिक भारत ने सुखोई 57 के Propaganda का हवा निकाल दिया। दोस्तों, बेसिकली यूरेशियन टाइम्स के इस रिपोर्ट में The National Interest के एक रिपोर्ट का हवाला देते हुए ऐसे दावे को किया गया। बेसिकली The National Interest अमेरिकी बेस्ड एक ऐसा ऑनलाइन magazine है जहां पे ज्यादातर फॉरेन पॉलिसी, इंटरनेशनल अफेयर्स और डिफेंस इक्विपमेंटों के बारे में जानकारी दिया जाता है। The National Interest के हाल ही के आर्टिकल में एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्ट को साफ-साफ असफलता हेतु बर्बादी बताया गया और ये भी बताया गया कि जल्द ये एयरक्राफ्ट कहीं नहीं जा रहा है, मतलब ये एयरक्राफ्ट इतना जल्दी अभी ऑपरेशनलाइज नहीं हो रहा है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि सुखोई su-57 असल में रशिया का एक ऐसा stealth fighter एयरक्राफ्ट है जिसे रशिया के तरफ से अमेरिकी एफ ट्वेंटी टू और एफ थर्टी फाइव फाइटर एयरक्राफ्टों के जवाब में तैयार किया गया। और वैसे तो ये एयरक्राफ्ट अपना पहला उड़ान 2010 में भरा था, लेकिन इन एयरक्राफ्टों को ऑपरेशनली रशिया के बेड़े में हाल ही में ही शामिल किया गया। और आपको जान के हैरानी होगा कि अब तक रशिया के बेड़े में ऐसा खाली एक ही एयरक्राफ्ट को शामिल करना संभव हो पाया है और रशिया भी अब तक खाली ऐसे छिहत्तर एयरक्राफ्टों का ही ऑर्डर दिया है, जिनमें से भी माना जा रहा है कि ज्यादातर एयरक्राफ्टों की डिलीवरी साल 2024 के बाद ही संभव हो पाएगा। और साल 2024 तक रशिया की तरफ से इक्का दुक्का एयरक्राफ्टों को ही अपने बेड़े में शामिल किया जाएगा ताकि रशिया दुनिया को ये दिखा सके कि इन एयरक्राफ्टों का प्रोडक्शन भी हो रहा है और रशियन बेड़े में इसे शामिल भी किया जा रहा है। और शायद दोस्तों इसी वजह से ही अमेरिकी magazine में इस बारे में टिप्पणी करते हुए बताया गया कि असफलता हेतु बर्बादी और ये एयरक्राफ्ट इतना जल्दी ऑपरेशनलाइज नहीं होने वाला है। इवन दोस्तों, अगर आर्टिकल को आप ध्यान से देखें तो आर्टिकल में साफ-साफ बताया गया है कि 2027 तक ही रशिया इन एयरक्राफ्टों को ऑपरेशनलाइज कर सकता है, मतलब इन एयरक्राफ्टों के ऑपरेशनलाइज होने के लिए कम से कम और छह साल का इंतजार है। पर दोस्तों, इस आर्टिकल में एयरक्राफ्टों के फेलियर को लेकर कई सारे ऐसे तथ्य दिया गया है जिनमें भारत का भी जिक्र किया गया है और साफ-साफ ये भी बताया गया है कि रशिया का एक बहुत बड़ा होप भारत था। बेसिकली आर्टिकल में रशिया की तरफ से किया गया रिसर्च एंड डेवलपमेंट और उसमें आने वाले डिले और साथ ही साथ यूनाइटेड एयरक्राफ्ट कॉर्पोरेशन के असफलता का भी जिक्र किया गया। दोस्तों, एक तरीके से एयरक्राफ्ट के फेलियर के पीछे फंडिंग का भी जिक्र किया गया और साफ-साफ बताया गया कि रशिया की तरफ से इसे लेके एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि भारत के साथ वो ज्वाइंट वेंचर में आगे बढ़े ताकि भारत की तरफ से एयरक्राफ्टों के फंडिंग किया जाए और रशिया इस प्रोग्राम को सही ढंग से आगे बढ़ा पाए। इवन आपको भी पता होगा कि भारत और रशिया के बीच में एक ज्वाइंट वेंचर भी था जिसे fgfa प्रोजेक्ट कहा जाता है। पर इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत रशिया के द्वारा कई सारे शर्तों के साथ कई सारे टेक्नोलॉजी देने से मना किया गया और साथ ही साथ भारत की आवश्यकताओं को भी उतना हद तक रशिया के ये एयरक्राफ्ट पूरा नहीं कर पा रहा था। इस वजह से साल 2018 में रशिया के इस प्रोजेक्ट से भारत अपने आप को विड्रॉल कर लिया। और दोस्तों, इसी चीज का हवाला देते हुए The National Interest में बताया गया कि भारत ने रशिया के इस Propaganda को ध्वस्त किया। दोस्तों, यहाँ पे Propaganda के रूप में ये भी बताया गया कि रशिया इन एयरक्राफ्टों को मतलब sukhoi su-57 एयरक्राफ्ट को एफ़ ट्वेंटी टू के बराबर के एयरक्राफ्ट के रूप में दर्शा के एक तरीके से Propaganda कर रहा था ताकि रशिया को इसे लेके फंडिंग मिले और एक्सपोर्ट मार्केट में इन एयरक्राफ्टों का जगह मिले। The National Interest के आर्टिकल में यह भी बताया गया कि रशिया के इंटेंशन असल में भारत के साथ सुखोई थर्टी एमकेआई प्रोजेक्ट को जिस तरीके से बढ़ाया गया था, उसी तरीके से सुखोई 57 प्रोजेक्ट को भी बढ़ाना था। पर रशिया बढ़ा ना सका और उस वजह से ही अब ये प्रोजेक्ट और डिले होते जा रहा है। पर दोस्तों, अगर The National Interest के राइटर के सोच या फिर उनके द्वारा लिखा गया लेख को देखा जाए तो इनमें कई सारे बात तो सही है, लेकिन कई सारे बात में ऑब्जेक्शन भी है। सही बातों को अगर देखा जाए तो ये कहना गलत नहीं होगा कि रशिया भारत के साथ एयरक्राफ्टों को लेके ज्वाइंट वेंचर में आगे बढ़ना चाहता था, जिससे एक तरीके से रशिया को एयरक्राफ्ट के रिसर्च एंड डेवलपमेंट में फंडिंग होता। पर गलत बात यह है कि भारत के फंडिंग के बिना रशिया इन एयरक्राफ्टों को नहीं बना सकता, क्योंकि दोस्तों सुखोई 57 ना ही रशिया का पहला एयरक्राफ्ट है और ना ही रशिया का आखिरी एयरक्राफ्ट है। इससे पहले भी रशिया की तरफ़ से या फिर कहे तो सोवियत यूनियन की तरफ़ से कई एयरक्राफ्टों का निर्माण किया गया और उनमें ऐसा कोई भी एयरक्राफ्ट नहीं है जिसके रिसर्च एंड डेवलपमेंट के दरमियान भारत द्वारा भागीदारी निभाया गया हो। जबकि सुखोई थर्टी एमकेआई जैसे एयरक्राफ्टों में भारत की तरफ़ से इंडिया स्पेसिफिक मॉडर्नाइजेशन में भागीदारी निभाया गया था और रशिया के द्वारा भारत के एक्सपेक्टेशन को देखते हुए भारत के जरूरतों को पूरा करने के लिए एयरक्राफ्ट को निर्माण किया गया था। दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो ये भी कहना गलत नहीं होगा कि पहले सोवियत यूनियन के जमाने में रशिया का जो इकोनॉमी था, उसके साथ हाल ही के इकोनॉमी को कंपेयर करना भी सही नहीं होगा। इस वजह से एक तरीके से रशिया के एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट डिले भी हो रहा है और रशिया के एयरक्राफ्टों के रेपुटेशन भी घटता जा रहा है। एग्ज़ाम्पल के रूप में मिग थर्टी फाइव एयरक्राफ्ट को ही देख ले कि किस तरीके से इस एयरक्राफ्ट को रशिया की तरफ़ से निर्माण तो किया गया, लेकिन एक्सपोर्ट मार्केट में इसे अब तक बड़ा सक्सेस नहीं मिला। पर दोस्तों, ये कहना गलत होगा कि रशिया के सुखोई 57 fifth-generation के फाइटर एयरक्राफ्ट के Propaganda को भारत द्वारा ध्वस्त किया गया। 2018 में भारत जब इस प्रोजेक्ट से अपने आप को विड्रॉल किया था तो इसका मतलब ये नहीं था कि रशिया के प्रोजेक्ट को Propaganda कहा जाए और भारत के अलग होने को Propaganda को ध्वस्त करना कहा जाए। बेसिकली भारत द्वारा प्रोजेक्ट से अपने आप को इसीलिए अलग किया गया था क्योंकि इस प्रोजेक्ट के तहत भारत के एक्सपेक्टेशन पूरा नहीं हो रहा था और रशिया के जो शर्त था वो भारत के लिए सही नहीं था। भारत के द्वारा अपने प्रोजेक्ट में कुछ एक्स्ट्रा डिमांड रखा गया था, जैसे कि नए इंजन, नए रडार और कुछ इंडिया स्पेसिफिक मॉडर्नाइजेशन के साथ साथ भारत के साथ टेक्नोलॉजी शेयरिंग और डेवलपमेंट में भारत के अधिक से अधिक भूमिका। पर रशिया इन बातों के ऊपर राज़ी नहीं हुआ तो इस वजह से भारत ने प्रोजेक्ट से अपने आप को बाहर करने में ही सही समझा। दोस्तों, ऐसा खाली भारत के साथ या रशिया के साथ नहीं हुआ, बल्कि कई सारे ऐसे देश है जो एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट के समय तो एक साथ था, लेकिन एयरक्राफ्ट बनने से पहले एक दूसरे से अलग हो चुका था। एग्ज़ाम्पल के रूप में यूरोफाइटर टाइफून को ही देख ले, इसके डेवलपमेंट में पहले फ्रांस को भी एक पार्टनर बनाया गया था, लेकिन एयरक्राफ्ट हकीकत के शक्ल लेने से पहले फ्रांस उससे बाहर निकल चुका था। और दोस्तों, इसका कतई मतलब ये नहीं कि फ्रांस द्वारा यूरोफाइटर टाइफून के Propaganda को ध्वस्त किया गया या फिर यूरोफाइटर टाइफून बिना फ्रांस के मदद से नहीं बन सकता था। कुल मिला के अमेरिका के तरफ़ से सुखोई su-57 को लेकर जिस तरीके से सोच विचार रखा जा रहा है, वो एक तरीके से गलत है। लेकिन दोस्तों, एटलीस्ट ये गलत नहीं है कि अब तक रशिया इसे सफलतापूर्वक बनाने में सक्षम नहीं हुआ और कई तरीके के इक्विपमेंट अभी भी रशिया को बनाना है, जिसके लिए शायद दो हज़ार नहीं कम से कम 2024 तक तो इंतजार है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।